मेरे अंदर कुदरती अमल ऐसा है कि मैं कंप्यूटर का बहुत बड़ा माहिर हूँ, जिस वजह से यहाँ दुबई में मुझे आसानी से जॉब मिल गई। मैंने एक बार भी उस लड़के को रोका नहीं था, बस मैंने उसे बोलने दिया। शायद इस तरह बताने से ही उसके दिल का बोझ हल्का हो जाए। उसने बात जारी रखी। मैं घर की हर चीज़ जुए में हार चुका था। होश तब आया जब बात मेरी माँ बहनों तक पहुंची और मेरे अंदर की गैरत भी जागी। नशा और जुआ इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है और सोहबत भी अगर बुरे लोगों की हो तो किस्मत का बेड़ा गर्क करके रख देती है। माँ को तब पता चला जब एक एक करके घर की चीज़ें गायब होने लगीं। एक दिन तो ऐसा हुआ कि अपनी माँ के गले से ज़बरदस्ती सोने का लॉकेट उतार कर ले गया। माँ ने बहुत रोका, लेकिन मैंने अपनी माँ को चारपाई पर धक्का दे दिया और उसके गले से वो लॉकेट उतार कर भी ले गया, जो मेरे बाप की आखिरी निशानी बची थी मेरी माँ के पास। वो यही लॉकेट था, बाकी तो मैं सबको जुए में हार चुका था। माँ को धक्का देते हुए लॉकेट उतारा और घर से ऐसे नशे की हालत में धुत निकला कि मुड़कर भी ना देखा कि माँ को धक्का दिया है, कहीं उसे चोट ना आ गई हो। उसकी आवाज़ में लड़खड़ाहट शुरू हो गई थी। वो अपनी कहानी सुनाते हुए मुसलसल रोए जा रहा था, लेकिन मैंने उसे चुप नहीं करवाया। मैंने उसे बोलने दिया। वो अपने अंदर का गुबार निकालने लगा तो ही उसे सुकून आएगा, वरना वो ऐसे ही बेचैन रहेगा। शुरू के दिनों जुआ जीतता तो नशा कर लेता, फिर बाद में हारता रहा और हारता ही गया। जब मेरे पास कुछ ना बचा तो वो लोग पहले ही अपनी नीयत ख़राब किए बैठे थे। वो मुझे अपने हमरा धकेलते हुए ले गए। रात का एक बजा था जब उन्होंने मेरे घर का दरवाज़ा पीटना शुरू किया। मैं उस दिन भी नशे में ज़रूर था, लेकिन होश में था। दरवाज़ा मेरी माँ ने खोला था। वो लोग मेरी माँ को भी तंग करना शुरू हो गए। मैं अकेला बहुत कमज़ोर था, कुछ भी नहीं कर पा रहा था। उन्हें रोकता और कोसता रहा, लेकिन वो घर के अंदर जा घुसे। अरे बिलाल, इतनी प्यारी माँ को भी तुमने छुपा रखा है। माँ इतनी प्यारी है तो तेरी बहनें तो उफ कयामत होंगी। कमीने, अपनी जुबान को लगा दे। मैंने उसे एक जोर का धक्का दिया और वो दीवार के साथ जाकर टकराया। दूसरे लड़कों ने मुझे मजबूती से पकड़ लिया और वो लड़का मेरे पेट में मुक्कों की बरसात करने लगा। उसने मुझे इतने घूंसे मारे कि मैं तकलीफ से चिल्ला उठा। मेरी माँ हमेशा की तरह मेरी ढाल बनकर खड़ी हो गई। उस दिन मेरे मुंह से ये अल्फाज निकले, या अल्लाह हमारी मदद करो।
अल्लाह को पुकारने के बाद होश आया कि मैंने अल्लाह का जिक्र तो दूर की बात कभी नाम तक नहीं लिया। माँ और बहनों को नमाज पढ़ते और कुरान पाक की तिलावत करते देखा था। मेरी माँ को पीछे धकेलते हुए वो अंदर की तरफ बढ़े। मुझे वो बहुत पीट चुके थे। मैं नीम बेहोशी की हालत में बस यही पुकारता रहा, अल्लाह मेरी मदद करो, मेरी बहनों की मदद कर। मैं इस वक्त बहुत मजबूर और लाचार हूँ, अपनी माँ और बहनों को नहीं बचा पाऊँगा, लेकिन अल्लाह तो रहीम है, इज्जत ज़िल्लत तेरे हाथ में है, मुझे रुसवा मत कर, मुझे माफ़ कर दे। मैं बेहोश हो गया था। होश जब आया तो अपनी माँ और बहनों को अपने इर्द गिर्द बैठे हुए रोता पाया। मेरी माँ तो दौड़कर मेरे साथ लिपट गई, मेरा सर माथा चूमने लगी। शुक्र है अल्लाह मेरे बेटे को होश आ गया। वो ऊंची आवाज़ में रोती हुई अल्लाह का शुक्र अदा कर रही थी। मैंने आराम से उठते हुए अपनी माँ को गले लगाया और बहुत रोया। इतना रोया कि मेरे अंदर की सारी बुराई धुल गई। अपनी माँ और बहनों से माफ़ी मांगी। माँ का दिल तो मोम की तरह नर्म होता है। उसने मेरी सारी गलतियों और नादानियों को भूल कर मुझे माफ़ कर दिया। माँ से ही पता चला कि मोहल्ले का चौकीदार शोर की आवाज़ से घर में दाखिल हुआ। उसी ने पुलिस को इत्तला भी दी और पुलिस उन लोगों को पकड़कर ले गई थी। मोहल्ले वालों ने हमारा जीना मुश्किल कर दिया। मेरी बहनों पर उंगलियां उठने लगीं। वो चौकीदार अंकल मेरे अब्बू के पुराने दोस्त थे। अक्सर रात को देर से वो इकट्ठे बैठकर चाय पिया करते थे। तब हम बहन भाई बहुत छोटे थे। वैसे भी ज़्यादा वक्त हमारा सऊदीया में ही गुजरा था। बस छुट्टियों में पाकिस्तान का चक्कर लगता था। दादा और दादी को मिलने आया करते थे। चौकीदार अंकल के कहने पर ही मैंने मजबूरन अपने दादा का वो घर बेच दिया जहां हम सब का बचपन गुजरा था। मेरे बाप की उस घर में कितनी यादें थीं। लोगों ने जीना दोभर कर दिया तो घर बेचना पड़ा। फुप्पो लोग अब्बू की वफात के बाद आंखें फेर गई थीं कि बाद में भाई की टोकरा बेटियां हमारे गले ना पड़ जाएं। हमारा वो घर बहुत बड़ा था और अच्छी कीमत में बिक भी गया था। बड़ी दो बहनों को गवर्नमेंट स्कूल में नौकरी भी मिल गई थी। उन्हीं दिनों अंकल की फैमिली पेशावर में थी। उनकी भी बस दो बेटियां थीं। हमें भी अंकल ने वहाँ पेशावर में अपना ज़ाती घर दिलवा दिया था। वो चौकीदार अंकल बहुत अच्छे थे। उन्हें मैं जितनी दुआएं दूं कम हैं। उन्होंने ही अपने किसी राब्ते वाले से बात करके बहनों का ट्रांसफ़र भी पेशावर में करवा दिया। मैं उनके एहसानों के बोझ तले दब गया हूँ। शुक्र है अब सब कुछ ठीक है, लेकिन मेरे दिल को सुकून नहीं है। मैं नमाज़ पढ़ता हूँ तो अजीब सी बेचैनी रहती है दिल को। इन सारी बातों में उसने मेरी तरफ सर उठा कर देखा। आप ही आप रो रही हैं? मैं अपने आंसू पोंछती हुई बोली।
इस आपी का दिल बहुत नर्म है, मोम की तरह नर्म और जल्दी पिघल जाने वाला। और तुम्हारी बातें सुनकर बस रोना आ गया। कोई बात नहीं, रोने में कोई हर्ज नहीं, कभी कभार रो लेना चाहिए। तुमने अपनी बात काट कर मेरी बात पकड़ ली। तुम कैसे कहते हो कि अल्लाह तुमसे नाराज़ है? अल्लाह अपने बंदों से नाराज़ नहीं होता। और हाँ, अगर वो कभी रूठ भी जाए तो इसके बावजूद भी वो अपने बंदों को अकेला नहीं छोड़ता। तुमने अपने बचपन में कहीं कुरान पाक पढ़ते हुए अल्लाह का नाम लिया होगा, लेकिन जो ही जवानी में कदम रखा, होश की दुनिया में आए, तुम अल्लाह का नाम लेना भूल गए थे, लेकिन अल्लाह तुम्हें नहीं भूला। उस दिन घर वालों को बचाने के लिए उसने तुम्हारे जहन में डाला कि मुझे पुकारो, तो तुमने रोते हुए बिलखते हुए अल्लाह को पुकारा, तो तुम कैसे कह सकते हो कि वो तुमसे नाराज़ है? तुम रास्ते से इस कदर भटक गए थे कि कोई वजूहात बनती, तुम रास्ते से इस कदर भटक गए थे कि कोई वजूहात बनती थी, बननी थी ना कि तुम अल्लाह को याद करते, तो बस तुमने उसे पुकार लिया, उसे याद किया। वो कभी भी किसी मोड़ पर अपने बंदे को तन्हा नहीं छोड़ता। तुमने इतने गुनाह किए कि तुम इतन कि तुम इन गुनाहों की दलदल में फंसते चले गए। तो तुम्हें क्या लगता है कि दलदल के चुंगल से आज़ाद होना आसान काम है? आसान नहीं, बहुत मुश्किल है। कभी कभार तो लोगों को दलदल ऐसे खा जाती है कि मौत के बाद उन्हें उससे रिहाई मिलती है, लेकिन अल्लाह ने तुम्हें उस दलदल से आज़ादी भी दिलवाई, बल्कि तौबा करने का मौका भी दिया। और उस मौके को ये कहकर बेसुकून ना करो कि अल्लाह नाराज़ है, मुझे सुकून नहीं मिल रहा, बेचैन हूँ, वगैरह वगैरह। आप ही आप रो रही हैं? मैं अपने आंसू पोंछती हुई बोली। इस आपी का दिल बहुत नर्म है, मोम की तरह नर्म और जल्दी पिघल जाने वाला। और तुम्हारी बातें सुनकर बस रोना आ गया। कोई बात नहीं, रोने में कोई हर्ज नहीं, कभी कभार रो लेना चाहिए। तुमने अपनी बात काट कर मेरी बात पकड़ ली। तुम कैसे कहते हो कि अल्लाह तुमसे नाराज़ है? अल्लाह अपने बंदों से नाराज़ नहीं होता। और हाँ, अगर वो कभी रूठ भी जाए तो इसके बावजूद भी वो अपने बंदों को अकेला नहीं छोड़ता। तुमने अपने बचपन में कहीं कुरान पाक पढ़ते हुए अल्लाह का नाम लिया होगा, लेकिन जो ही जवानी में कदम रखा, होश की दुनिया में आए, अल्लाह का नाम लेना भूल गए। तुम अल्लाह का नाम लेना भूल गए थे, लेकिन अल्लाह तुम्हें नहीं भूला। उस दिन घर वालों को बचाने के लिए उसने तुम्हारे जहन में डाला कि मुझे पुकारो, तो तुमने रोते हुए बिलखते हुए अल्लाह को पुकारा। तो तुम कैसे कह सकते हो कि वो तुमसे नाराज़ है? तुम रास्ते से इस कदर भटक गए थे, कोई वजूहात बननी थी ना कि तुम अल्लाह को याद करते, तो बस तुमने उसे पुकारा, उसे याद किया। वो कभी भी किसी भी मोड़ पर अपने बंदे को तन्हा नहीं छोड़ता। तुमने इतने गुनाह किए कि तुम उन गुनाहों के दलदल में फंसते चले गए, तो तुम्हें क्या लगता है कि दलदल के चुंगल से आज़ाद होना आसान काम है?
आसान नहीं, बहुत मुश्किल है। कभी कभार तो लोगों को दलदल ऐसे खा जाती है कि मौत के बाद उन्हें उससे रिहाई मिलती है। लेकिन अल्लाह ने तुम्हें उस दलदल से आज़ादी भी दिलवाई, बल्कि तौबा करने का मौका भी दिया। और इस मौके को ये कहकर बेसुकून ना करो कि अल्लाह नाराज़ है, मुझे सुकून नहीं मिल रहा, बेचैन हूँ, वगैरह वगैरह। अगर तुम्हें ऐसा लगता भी है ना कि अल्लाह नाराज़ है तो उसे राज़ी करने में कोई कसर ना छोड़ो, रो रो कर उसे राज़ी कर लो, अल्लाह से माफ़ी मांग लो, वो बहुत रहीम है, वो माफ़ कर देगा। अल्लाह के महबूब का वास्ता देकर उसको राज़ी करो, वो ज़रूर माफ़ कर देगा, तुम्हारे दिल को सुकून भी मिलेगा। बेशक अल्लाह के ज़िक्र में सुकून है। उठते बैठते सोते हुए अल्लाह को याद करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। नमाज दिल लगाकर पढ़ा करो, अल्लाह को याद रखो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद रखा करो, अल्लाह की इबादत रो कर किया करो, देखना फिर तुम्हारी बेसुकूनी ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह के सिवा बेहतरीन दोस्त कोई भी नहीं है। अल्लाह को अपना दोस्त बना लो, अपनी हर बात अल्लाह से किया करो। अल्लाह तो कहता है अच्छे काम करने की दिल से कोशिश करो और नियत कर लो, क्योंकि अल्लाह नियतों को देखता है। बस आज से अच्छे कामों की नियत कर लो, आज से नहीं बल्कि अभी से नमाज की पाबंदी करो, दुरूद पाक पढ़ते रहा करो, अल्लाह का जिक्र करते रहो, सुकून ही सुकून हो जाएगा। हाँ, बस अपना ईमान और अपना अकीदा मजबूत रखो। उसने अपने आंसू साफ कर लिए थे। मुझे देखते हुए बोला, आप मेरे लिए वसीला बनकर आई हो। मैं उसकी इस बात पर मुस्कुरा दी। आपका नाम तो मैंने पूछा ही नहीं। मेरा नाम हदीस है, मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ, तीन माह के ऑपरेशन पर दुबई आई हूँ। अरे वाह, और तुम्हारा नाम? मेरा नाम बिलाल है, बिलाल अहमद। मैं दुबई होटल में अकाउंटेंट हूँ। सिरात आ गए थे। बिलाल, इनसे मिलो, ये मेरे सीनियर ऑफिसर हैं, सिरात नाम है इनका। बिलाल ने मुस्कुराते हुए सिरात से हाथ मिलाया। ये? सिरात ने सवालिया नज़रों से पूछा। घर चलें, सब बताऊंगी। चाचू और चची जान भी आ गए थे। अच्छा बिलाल, अब हम चलते हैं। हदीस आपी, मेरे लायक कोई काम हो तो बंदा हाजिर है। मैं उसका गाल थपथपाते हुए मुस्कुराई। अल्लाह हाफिज कहते हुए हम लोग आ गए। सिरात को रास्ते में जाते हुए मैंने बिलाल की सारी कहानी सुनाई। आज पूरे डेढ़ हफ्ते के बाद मैं अपने पैरों पर चलने के काबिल हो गई थी। मैं बहुत खुश थी। शुक्र है अल्लाह का, उसने मुझे दोबारा मेरे पैरों पर खड़ा किया था। मेरी बेटी चलने फिरने लग गई है, इसलिए इस खुशी के मौके पर हम अपनी खुशी को दोबाला करेंगे। चाचू ने अपने जानने वालों कुछ अजीज़ों को रात डिनर पर बुला लिया था। मेरे और सिरात की तरफ से ऑफिस के ही कोलीग्स थे और सिरात ने अपनी चहीती टॉवल को कुछ स्पेशल दावत दी थी। सिरात, वो हफीज़ सर की फैमिली को भी प्लीज़ इनवाइट कर दें। चलें, वो नई नवेली जोड़ी भी इसी बहाने घर आ जाएगी और हम लोग उनसे वो बात भी कर सकेंगे। हाँ सिरात बेटा, हदीस सही कह रही हैं, चलो इसी बहाने बात भी हो जाएगी। सिरात के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ी हुई थीं कि आखिर हम किस बारे में बात कर रहे हैं। अच्छा है ना, मुझे भी ऐसे ही तंग करते हैं, मैं भी रात तक इन्हें ऐसे ही जलाती और भूनती रहूंगी, किसी देसी मुर्ग की तरह। हमें ऑफिस से कुछ ख़ास छुट्टी की परमिशन नहीं थी, लेकिन आज वीकेंड होने की वजह से हम लोगों ने ऑफिस से छुट्टी मार ली थी, लिहाजा ये दावत इसी वजह से आज के दिन रखी गई थी। इतना कुछ घर में बनाना मुश्किल था, लिहाजा खाने का ऑर्डर भी होटल में दिया गया था। वो मुकर्ररा वक्त पर खाना घर पहुंचा देंगे। सिरात बाहर चले गए थे ताकि सबको आसानी से फ़ोन कर सकें। मुझे अचानक बिलाल याद आ गया, लेकिन मुझे अफसोस इस बात पर हुआ कि मैंने उसका कोई कॉन्टैक्ट नंबर भी नहीं लिया था जो राब्ता कर सकूं। उसी वक्त मेरे मोबाइल की बेल बजने लगी। दादा जान का फ़ोन आ रहा था। चाचू, दादा जान की कॉल आ रही है। हदीस कॉल बंद करके वीडियो कॉल करो, मैंने अब्बा जी को देखना है। मैंने चाचू की हाँ में हाँ मिलाते हुए वीडियो कॉल की। दूसरी तरफ से कॉल उठा ली गई थी। चाचू और चची मेरे साथ ऐसे बैठे थे कि दादाजी को नज़र ना आ सकें। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दादा जान, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ मेरी बेटी, तुम अपना बताओ, पाँव की मोच कैसी है? मैंने चाचू की तरफ देखा, दादा जान को देखकर उनकी आंखों में नमी उतर आई थी। मैंने भी अपनी आंखों की नमी को छुपाते हुए बात जारी रखी। ज़ैनब स्कूल जा रही है? खालदा कैसी है? उसका इंटर का रिज़ल्ट आ गया? हाँ, वो अच्छे नंबरों से पास हो गई। अभी तो वो दोनों तुम्हारी माँ के साथ बाजार गई हैं घर का सामान लेने। अच्छा दादा जान, अम्मी और बाबा को मेरा सलाम कहिएगा। ज़ैनब को प्यार और खालदा को मुबारकबाद। चाचू रो पड़े थे। बाप ऐसे बेटियों के सामने रोते हुए बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। मैं चाचू को रोते हुए नहीं देख पा रही थी, तो मैंने कुछ देर बात करके फ़ोन बंद कर दिया था। चाचू ऐसे रोए मत। चची जान भी पास बैठी चाचू को हौसला दे रही थी। चाचू, आपने दादा जान की आंखों में देखा है, कितनी उदासी है उनकी आंखों में। वो आपकी राह देखते हुए जी रहे हैं, लेकिन उन्होंने कभी इस बात को, इस उदासी को किसी के आगे बयान नहीं किया। लेकिन हम सब उनके इस दर्द को समझते हैं। चाचू, फ्रांस वाले अपने सारे काम इस दफ़ा मुकम्मल कराइएगा। अब मैं मज़ीद आप लोगों को अपनों से दूर नहीं रहने दूंगी। मेरी आंखों में भी आंसू आ गए थे। इंशाअल्लाह इस दफ़ा मैं किसी भी काम में देर नहीं होने दूंगा। चाचू की फ़्लाइट डिले हो गई थी, अब उनकी कल की फ़्लाइट थी। दो हफ्ते बाद वो अपने काम सरंजाम देकर वापस आ जाएंगे। फिर हम सब इंशाअल्लाह वापस इकट्ठे पाकिस्तान जाएंगे। पार्टी में तकरीबन सभी लोग आ चुके थे। इंतज़ार था तो बस हफीज़ सर का आंटी ने बताया उसे कोई काम पड़ गया था, बस आते ही होंगे वो भी। मैं बहुत खुश थी कि हफीज़ सर अनम आपी को देखकर पिघल गए थे। अनम आपी मेरी खालाजाद बहन है, वो इंग्लैंड में एक बेस्ट सर्जन डॉक्टर हैं। खालू की पिछले साल डेथ हो गई थी और खाला इंग्लैंड में आपी के साथ ही रहती हैं। मैंने हफीज़ सर की अम्मी से जब आपी के बारे में बात की तो वो खुशी से लोटपोट हो गई थीं। दूसरी तरफ मैंने खाला से भी बात की, उन्हें भी इस रिश्ते से कोई एतराज़ नहीं था। रही बात आपी की, तो वो भी हमेशा हफीज़ सर की तरह यही कहती आई थी कि मुझे कोई ऐसा मिला ही नहीं जो मुझे समझ सके। तो लिहाजा मैंने सोचा कि इन दोनों की सोच एक ही कतार की है और ये दोनों एक दूसरे को समझने में देर भी नहीं करेंगे। आप ही ने शायद सर से खुद भी बात की थी और नतीजा ये निकला था कि आज हफीज़ सर फैसला सुनाएंगे और मुझे उम्मीद है कि बात कोई खुशी वाली होगी। हदीस मैं कब से देख रहा हूँ, तुम मुसलसल यहाँ टहले जा रही हो। हदीस मैं कब से देख रहा हूँ, तुम मुसलसल यहाँ टहले जा रही हो। वहाँ मेहमान जो आए हैं वो तुम्हारे लिए आए हुए हैं, ताकि हमारे लिए। हाँ, लेकिन उन सारे मेहमानों की कदर एक तरफ, लेकिन जिस स्पेशल का मुझे इंतज़ार है वो तो अभी तक नहीं आए और मैं उन्हें लिए बगैर अंदर नहीं जाऊंगी। मैंने चोर नज़रों से सिरात के चेहरे का ताकुब किया जो गुस्से से सुर्ख हो गया था। मैं काफ़ी दिनों से नोट कर रहा हूँ, तुम कुछ ज़्यादा ही क्लोज नहीं हो गई हफीज़ के। जाहिर सी बात है, क्लोज तो होंगी, उनसे अब मेरा कोई रिश्ता भी तो बनने वाला है और मेरी दिल से दुआ है वो इस रिश्ते के लिए हाँ कर दें। मैंने सिरात को मज़ीद तंग किया। वो ऐसे जल बुन गए थे जैसे, वैसे आप क्यों इतने कड़वे कसीले हो रहे हैं? जाएं आप अंदर, वो आपकी टॉवेल आपका इंतज़ार कर रही होगी। मैंने फिर सिरात के रिएक्शन चेक करने के लिए उनके चेहरे को देखा। वो ऐसे गुस्से से मुझे घूर रहे थे। मुझे ऐसे ना देखें। क्यों? क्यों ना देखूं तुम्हें ऐसे? इसलिए कि आपके ऐसे घूरने से मुझे खौफ आ रहा है। ओ अच्छा, तो तुम डरती भी हो। अगर तुम्हें मेरा इतना ही डर होता तो ऐसी हरकत करने से बाज रहती। लो जी, कैसी हरकत? मैंने क्या ऐसा अनोखा काम कर दिया? यही जो कर रही हो। एक बात याद रखना, अगर ऐसा हुआ तो बहुत बुरा होगा। सिरात ने मेरा बाजू पकड़ते हुए मुझे वार्न किया और इतना कहकर वो अंदर चले गए थे। मुझे उनके इस तरह गुस्से वाले लहजे पर बहुत प्यार आया था। चलें, अगर प्यार का इजहार नहीं करते लेकिन अपना प्यार महसूस तो करवाते हैं। मेरी फ़िक्र तो है ना सिरात को। मैं दिल ही दिल में मुस्कुरा दी थी। क्या बात है गुड़िया, यहाँ अकेली खड़ी मुस्कुराए जा रही है। हफीज सर आप आ गए। मैं कब से आपके इंतज़ार में खड़ी सिरात को तंग कर रही थी। मैंने सर को भी सारी बात से आगाह किया। अरे पागल लड़की, मेहरबानी करो, क्यों मेरे दोस्त को मेरा दुश्मन बनाने पर तुली हुई हो? तुम बराए मेहरबानी करके उस जज्बाती बंदे के सामने भाई कहकर पुकारा करो। वो तुम्हारे लिए बहुत सेंसिटिव है। क्यों मेरा सर फाड़ना चाहती हो उससे? मैं ज़ोरदार कहकहा लगाते हुए, प्लीज़ हफीज़ भाई, कुछ नहीं होता, थोड़े ही वक्त की बात है, इतनी ही उन्हें मेरी परवाह है ना, तो मुझसे इजहार क्यों नहीं करते? मुझे वैसे भी उन्हें तंग करने में बहुत मज़ा आ रहा है। और लाएं ये मेरे बुके मुझे दें। कोई बुके नहीं लाया तुम्हारे लिए, लेकिन फ़िलहाल मैं सिरात के हाथों मरना नहीं चाहता। मैंने हफीज़ भाई से बुके छीन लिए थे और उनके हमरा अंदर की तरफ बढ़ गई। सिरात का उतरा हुआ चेहरा मुझसे भी अब देखा नहीं जा रहा था। हदीस, बुरी बात बेटा, क्यों बच्चे को तंग कर रही हो? हफीज़ भाई आप फिर शुरू हो गए। अच्छा दादी अम्मा, मैं आप कुछ नहीं बोलता। मैं मुस्कुरा दी थी। हफीज़ भाई वो वाहिद आदमी थे जो मेरे और सिरात के रिश्ते को जानते थे कि हम सगे कज़न्स हैं, क्योंकि मैंने खुद उन्हें सब कुछ बताया था। हफीज़ बेटे आ गए तुम? भाई कब से हमारी बेटी तुम्हारे इंतज़ार में गेट पर खड़ी है। जी अंकल, मैं सब जानता हूँ कि वो गेट पर किस लिए खड़ी थी। हफीज़ भाई की इस बात पर मेरी हंसी छूट गई। सिरात हमेशा की तरह भाई के साथ गर्म जोशी से ही मिले थे। खाने का दौर चल पड़ा था। टॉवेल सिरात के साथ ही चिमट कर बैठी हुई थी और जिस वजह से वो मुझे एक आंख भी अच्छी नहीं लग रही थी। पता नहीं अपने आप को क्या समझती है, जैसे सिरात उसकी जागीर हों। हदीस, क्यों खा जाने वाली नज़रों से सिरात और टॉवेल को देख रही हो? देखे ना भाई कैसे सिरात के साथ बैठी हुई है और सिरात को भी कोई ख्याल नहीं। तुम उसे इतना गुस्सा चढ़ा सकती हो तो जाहिर सी बात है वो भी बदला लेगा ना तुमसे। इसमें कौन सा इतनी बड़ी बात है? मुझे नहीं पता। फिर जल्दी से आप अपना फैसला सुनाएं, क्योंकि मैं टॉवेल को मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर पा रही। <laughs> अच्छा ठीक है, खाना तो खा लो, फिर खुशखबरी भी सुना दूंगा। सिरात मुझे अभी भी उसी तरह गुस्से से घूरे जा रहे थे। खाने के बाद तकरीबन बाहर के सभी दोस्त अहबाब चले गए थे। टॉवेल इतनी जल्दी जाने वाली नहीं थी, लेकिन मैं हैरान हुई कि वो भी जाने के लिए उठ गई थी और यकीनन उसके इतनी जल्दी जाने के पीछे भी कोई बहुत बड़ी वजह होगी। सिरात उसे गेट तक छोड़ने गए थे। जो ही सिरात वापस आए तो मैंने कहा, मेरा ख्याल है अब आपको अपना फैसला सुना देना चाहिए। मामा बाबा, आप सबको मेरे ऊपर यही एतराज़ था ना कि मैं अपनी शादी करने के बारे में सोचता नहीं। शादी की बात को मैं हमेशा मजाक में उड़ा देता था। तो मेरा ख्याल है कि मैं अब अपनी पसंद के बारे में आप सबको भी आगाह कर दूं।
अंकल और आंटी मेरी मदद करने में आपका भी बहुत बड़ा हाथ है, इसलिए मैं आप दोनों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। सिरात के चेहरे का रंग बिल्कुल पीला पड़ गया था। वो बहुत परेशान दिखने लग गए थे। या अल्लाह खैर, हफीज़ भाई जल्दी बोलें, मैं सिरात की मज़ीद परेशान होती हुई हालत नहीं देख पा रही। हफीज़ भाई ने अपनी बात जारी रखी। बाबा, मैं उस रिश्ते के लिए, रुकिए, स्टॉप इट, ऐसा नहीं हो सकता, सिराज चिल्लाए थे। उनके इस तरह चिल्लाने पर सब हैरान हो गए थे, लेकिन मेरी और हफीज़ भाई की हंसी नहीं रुक रही थी। क्या हुआ सिरात मेरी जान, तुम क्यों इस रिश्ते में रुकावट बन रहे हो? बेटा, वो हफीज़ की पसंद है। बाबा, आप भी साथ मिल गए। इससे पहले के बात बिगड़ती, मैंने जल्दी से मसला हल करने की कोशिश की। अंकल, आप सिरात को छोड़ें, वो कुछ नहीं जानते, इसलिए ऐसा कह रहे हैं। मैं चाचू को अपने साथ टेबल की तरफ ले गई। मैंने हफीज़ भाई की ममा को गले लगाते हुए उन्हें मुबारक दी। आंटी, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। अनम आपी ने हफीज़ भाई के साथ रिश्ते के लिए हाँ कर दी है और हफीज़ भाई भी इस रिश्ते के लिए राज़ी हैं। सभी एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे थे। मैंने मिठाई की प्लेट उठाई और सिरात के पास ले गई। ये लें, आप भी मुंह मीठा करें, लोगों के रिश्ते में टांग अड़ाने वाले बंदे। सिरात बज़ाहिर अपनी खुशी छुपा रहे थे, लेकिन दिल ही दिल में उनके जो लड्डू फूट रहे थे उनका भी मैं अंदाज़ा बाखूबी लगा सकती थी। उन्होंने मिठाई उठाते हुए पूछा, बाय द वे, ये अनम आपी कौन है? अनम मेरी सगी खालाजाद हैं, वो इंग्लैंड में एक माहिर सर्जन डॉक्टर हैं। बस हफीज़ भाई को पहले दिन देखते ही मुझे आप ही के लिए परफेक्ट लगे थे, तो फिर मैंने खाला से बात की, दादा जान से बात की, बाबा वगैरह सबसे बात की, तो उन्हें इस रिश्ते से कोई एतराज़ नहीं हुआ। फिर अनम आपी ने भी अपनी मुकम्मल तसल्ली के बाद हाँ कर दी। आप तो पता नहीं क्या समझे जा रहे थे। लो भाई, मैंने भला क्या समझना था, सबकी अपनी अपनी ज़िंदगी है, मैं भला किसी की ज़िंदगी में क्यों दखल अंदाजी करूँगा। मैं सिरात के इस लहजे से हमेशा परेशान रही थी। बहुत मीसने हो आप, अपनी बात का मतलब निकल गया तो पहले से वही वाली रूटीन में आ गया। ना करें आप मुझ पर वाजे कुछ भी, देखती हूँ कब तक चुप बैठोगे आप। मैं मुंह से कुछ तो बोल नहीं पाई, लिहाजा दिल के अंदर ही बड़बड़ाती हुई वहां से चल दी। बहुत मज़ा आता है उन्हें मुझे तंग करके। मैं मुंह बसोर कर रह गई। आ गए बेटा हदीस को छोड़कर। जी मामा, मैंने हदीस को कितना रोका कि कोई बात नहीं, अभी और कुछ दिन रुक जाओ, लेकिन उसकी एक ही जिद थी कि नहीं आंटी, मुझे अब घर जाना है, पहले ही कितने दिन यहाँ रह लिया तो क्या है मामा, आप परेशान मत हो, फिर आ जाएगी। सिरात बेटा, मैंने गौर किया है, जैसे तुम इंटरेस्टेड हो हदीस में।
तो बेटा, अगर कोई ऐसी बात है तो उसे आगाह करो इस बात से। ये ना हो कि कोई और उम्मीदवार ना जाग जाए। हदीस बेटी बहुत अच्छी और सुलझी हुई लड़की है। मुझे खुद भी वो बहुत अच्छी लगती है। क्यों सिरात की माँ, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? हाँ बेटा, तुम्हारे बाबा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। हमें इस काम के लिए देर नहीं करनी चाहिए। तुम्हारे बाबा फ्रांस से होकर आ जाएं तो हम सब खुद पाकिस्तान जाएंगे। हदीस के घर वालों से उसका हाथ मांगने। ठीक है, मुझे कोई एतराज़ नहीं, लेकिन ये बात हदीस तक ना पहुँचे। और बाबा रही बात किसी और उम्मीदवार के जागने की, तो ऐसी नौबत मैं आने ही नहीं दूंगा। हदीस आप ही की बेटी बनेगी इंशाअल्लाह। मेरे लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। और बाबा प्लीज़ कुछ देर आराम कर लें, रात का एक बजने को है और सुबह सात बजे आपकी फ़्लाइट भी है। मैं बाबा को कहते हुए दिल में हज़ारों खुशियाँ और दुआएं लिए अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। आज के दिन भी ऑफिसर अपनी अपनी ड्यूटी में मसरूफ़ थे। हफीज़ सर को कोई इन्फॉर्मेशन मिली थी, वो और सिरात दोनों वहाँ चले गए थे। मेरा आज का टारगेट टॉवल थी। मैंने टैक्सी ली और एड्रेस पूछते आखिरकार उस होटल तक पहुंच गई जहां टॉवल कयाम पजीर थी। काउंटर से पता किया कि टॉवल नाम की कोई लड़की यहाँ रुकी हुई है, तो उन्होंने मुझे इन्फॉर्मेशन ऑफिस का रास्ता दिखाया कि आप वहाँ से पूछ लें, क्योंकि काउंटर वाले कंप्यूटर्स में कोई मसला हो गया था, जिस वजह से वहाँ से किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन दरकार नहीं थी। ऑफिस का दरवाज़ा खटखटाते हुए मैं अंदर चली गई। वहाँ लड़का नमाज पढ़ रहा था। मैंने कुछ गौर किया, अरे ये तो बिलाल है। मेरी खुशी का कोई ठिकाना ना रहा। मेरे काम में आसानी हो गई थी और सबसे ज़्यादा मुझे खुशी उसे नमाज पढ़ते हुए देखकर हुई थी। वो बहुत तहम्मुल और बुर्दबारी से नमाज अदा कर रहा था। मैं उसके इंतज़ार में कुर्सी पर बैठ गई। वो सलाम फेर चुका था और अब दुआ में मसरूफ़ था। दुआ मुकम्मल करके वो जूं ही उठा, मैंने झटपट उसे सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम बिलाल, कैसे हो? अरे हदीस आप ही आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक, आप कैसी हैं? उस दिन के बाद आप तो ऐसे गायब हुई, बंदा कोई अपना फ़ोन नंबर ही दे जाता है। आपको इस तरह अचानक देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है, यकीन करें। आपका पाँव अब ठीक है? ओ हो जज्बाती लड़के, इतने सवाल इकट्ठे किए हुए थे मेरे लिए, सुकून से बैठने तो दो, फिर तुम्हारे सारे सवालों के जवाब देती हूँ। मैंने खुद भी तुम्हें बहुत याद किया था, फिर पछतावा हुआ कि तुम्हें अपना नंबर दिया नहीं और ना ही तुमसे लिया, लेकिन देख लो हमारी मुलाकात लिखी हुई थी, तो बस मैं खुद ही पहुंच आई तुम तक। मुझे बताएं क्या लेंगी आप, चाय या कॉफ़ी? ऑफ कोर्स चाय। बिलाल ने फ़ोन करके दो कप चाय के मंगवा लिए। और बताएं कैसे आना हुआ आपका? बिलाल, मुझे किसी की इन्फॉर्मेशन चाहिए थी, मैं बस इसी सिलसिले में यहाँ तक पहुँची हूँ।
आप ही मुझे बस नाम बताएं, क्योंकि मैं जिसके बारे में सोच रहा हूँ यकीनन आप भी उसके बारे में पूछने आई होंगी। टॉवेल, टॉवेल नाम है उसका। हाँ, तो बस मेरा शक यकीन में बदल गया। टॉवेल एक बहुत बड़ी स्मगलर है, उसका शुमार किसी आम बंदों में नहीं होता। शुरू में तो मुझे कुछ शक नहीं हुआ, लेकिन एक दिन उनके कमरे में मुझे किसी काम के लिए जाना पड़ गया। ये फ़ोन में किसी के साथ कोई बहुत बड़ी डील की बात कर रही थी और ये डील सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं है, बल्कि मुखालिफ ममालिक से भी पाकिस्तान में माल सप्लाई होता है और ये हराम का पैसा हमारे मुल्क के अंदर रहकर बन रहा है। और एक और बड़ी बात, उनका जो हेड है, एक दिन वो भी यहाँ उससे मिलने आया था और वो कुछ दिनों तक पाकिस्तान जा रहा है। बिलाल मेरे भाई, तुमने मेरा इतना काम आसान कर दिया। अच्छा, उस बंदे की मुझे फुटेज मिल सकती है? सॉरी आपी, फ़ोटो नहीं मिल सकती, क्योंकि उसने अपना चेहरा किसी चीज़ से ढांपा हुआ था और जहाँ तक मुझे लगता है वो अपना चेहरा हर किसी को दिखाता भी नहीं है, क्योंकि अगर फुटेज में देखा जाए तो वो टॉवल के सामने भी चेहरे पर मास्क लगाकर बैठा हुआ था। टॉवल इतनी बड़ी धोखेबाज लड़की है, सिरात की वो दोस्त कैसे बन गई? वो सिरात भाई की दोस्त हैं? हाँ, वो दोनों फ्रांस में इकट्ठे पढ़ते रहे हैं। ओ, ये तो बहुत गलत खबर सुनाई है आपने मुझे। बिलाल, गलत नहीं, ये बहुत बुरी खबर है और मुझे डर भी लगा रहता है कि वो सिरात को कोई नुकसान ना पहुंचाए। नामुमकिन है आप ही, क्योंकि सिरात भाई आपके सीनियर हैं, इस बात का अंदाज़ा होना चाहिए आपको। और वो जितने काबिल ऑफिसर हैं वो सिर्फ अपनी दो आंखों से नहीं देखते होंगे, बल्कि दिल और दिमाग की आंखों से भी वो देख लेते होंगे। और आप देख लेना, वो यकीनन जानते होंगे टॉवल के बारे में। लिहाजा आप अपने आप को परेशान करके अपना दिल हलकान मत करें। बिलाल की इस बात को सुनकर मेरे दिल को तसल्ली हो गई थी। क्या पता वाकई वो टॉवल की हकीकी ज़िंदगी से वाकिफ़ हों। मैंने अपने आप को कुछ हद तक रिलैक्स कर लिया था। और सुनाओ बिलाल, घर में सब कैसे हैं? बहनों का सुनाओ। अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक हैं। बड़ी आपियों के क्या नाम है? मैं भूल गई। आयशा, बिस्मा, उनसे छोटी मुस्कान, उससे छोटी नौरीन और सबसे छोटी ईमान। माशाल्लाह सबके बहुत प्यारे नाम हैं। और आंटी भी ठीक हैं? जी आपी, अल्लाह का शुक्र है, अम्मा भी ठीक हैं। और कुछ देर इधर उधर की बातें करते हुए मैं उठ गई। अच्छा बिलाल, अब मुझे चलना चाहिए। और हाँ, मुझे मालूमात देते रहना। अगर कोई नई मालूमात की खबर मिले तो प्लीज़ मुझे आगाह करना। आप ही, आपको प्लीज़ कहने की ज़रूरत नहीं पेश आनी चाहिए। ये आपका रिपोर्टर आपको एक एक बात की खबर देता रहेगा। मैं अलविदाइया कलाम करते हुए होटल से बाहर आ गई थी। सिरात को सामने खड़ा देखकर मैं हक्की बक्की रह गई। वो हाथ बांधे गाड़ी के साथ टेक लगाए खड़े थे, जैसे वो मेरे ही इंतज़ार में खड़े हों। सिरात को खड़ा देखकर मैंने उनकी तरफ बढ़ी। दिल ही दिल में मुझे बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही थी, जैसे वो मुझे यहाँ अकेले देखकर डांटेंगे, और जिसका मुझे डर था वही हुआ। आइए मैडम, आ गई हैं।
बताइए, फिर कौन कौन सी मालूमात हासिल कर ली आपने? हमें भी तो पता चले कि हमारी काबिल ऑफिसर हदीस साहिबा अपने मिशन में कहाँ तक कामयाब हो चुकी हैं। सिरात, आप तंजिया लहजे में क्यों बात कर रहे हैं? मैंने मासूम शक्ल बनाते हुए सिरात से पूछा। अरे ना ना, तंजिया लहजा, वो भी इतनी बड़ी ऑफिसर के साथ। मैं ऐसा करके जेल के अंदर थोड़ी ना जाना चाहता हूँ। सिरात मेरी क्लास पर क्लास ले रहे थे। तुम्हें इस बात की खबर भी है कि वो कितने ख़तरनाक लोग हैं, जिनकी रिपोर्ट लेने तुम अकेली यहाँ तक पहुँच आई हो। बंदा कम अज़ कम बताकर तो जाता है, इतनी लापरवाही की मुझे तुमसे तवक्को नहीं थी। सिरात मैं तो बस, क्या मैं तो बस, सिरात का इतनी ज़ोर से चिल्लाकर बोलना, मुझे खौफ आने लगा। बैठो गाड़ी में। मैं फ़ौरन फ्रंट डोर खोलकर बैठ गई। इसी वजह से मैं तुम्हें गाड़ी लाकर देने के हक में नहीं हूँ। सिरात ने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। सिरात मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ। अच्छा जी, आप पुलिस ऑफिसर हैं, मुझे बिल्कुल इल्म नहीं था। वो फिर से तंजिया लहजे में बात करना शुरू हो गए थे। उनका इस तरह बात करना मुझे हंसने पर मजबूर कर रहा था। ऐसे मेरी नकलें उतारते हुए वो मेरे साथ बात कर रहे थे। हदीस, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा तुम्हारा इस तरह बिन बताए ऑफिस से निकलना। तुम बेशक एक पुलिस ऑफिसर हो, लेकिन तुम एक औरत पहले हो और ये लोग बहुत वहशी किस्म के हैं। इस बात का तुम अंदाज़ा भी नहीं कर सकती। और आइंदा अगर तुम ऐसे बिन बताए ऑफिस से या घर से भी बाहर निकली तो मैं तुम्हें भी हथकड़ियाँ लगाने पर मजबूर हो जाऊंगा। और इस दफ़ा मेरी सच में हंसी छूट गई थी। हंसो मत, मैं कोई मजाक नहीं कर रहा। मेरी इस बात को इतना लाइट मत लेना। हाँ, ये भी सच है कि ये तुम्हारी जॉब है, लेकिन ये बात भी जहन में रखो कि हमें बिना बताए तुम अकेली कहीं भी नहीं जा सकती। ये उसूल के ख़िलाफ़ है। ये उसूल कब से बन गया और इस उसूल के मुतालिक मुझे आगाह भी नहीं किया गया? ये तो सरासर चीटिंग है। मैं सिरात की चालाकियाँ समझ गई थी, इसलिए मुस्कुराकर बोली, ये उसूल अभी से बनाया गया है, इसके लिए इसलिए इसे फॉलो करना पड़ेगा। खिलाफ वर्जी करने वाली को सज़ा दी जाएगी। अच्छा, तो ये उसूल बनाया किसने? ये उसूल मेरा खुद का बनाया हुआ है, जो कि तुम पर लाजिम करार दिया जाता है। मैं हंसती। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपको मेरे यहाँ आने की खबर किसने दी? मेरे असिस्टेंट ने। आपका असिस्टेंट? जी, मेरा असिस्टेंट बिलाल अहमद। मेरा शॉक्ड होना बनता था। बिलाल आपके लिए कब से काम करने लगा? जैसे मेरे उसूल अभी अभी बने हैं, वैसे ही बिलाल भी मेरा असिस्टेंट अभी कुछ देर पहले बना है। आपको सच में जासूस वाली नौकरी बहुत सजती है। इसमें कोई शक नहीं कि ये नौकरी आपने अपने लिए बिल्कुल दुरुस्त चुनी है। हाँ, तुम्हारी तरह। उल्टा उन्होंने अटैक मेरे ऊपर डाल दिया था। हम दोनों एक साथ हंस दिए।
ऑफिस में बैठे हुए इसी मौजू पर बात हो रही थी कि इस फसाद को कैसे ख़त्म किया जाए। टॉवेल वाला मामला सुलझने का नाम ही नहीं ले रहा था, क्योंकि उसके ख़िलाफ़ कोई ख़ास सबूत नहीं मिल पा रहा था। मेरा ख्याल है हमें एक दफ़ा फिर उमैर के पास जाना चाहिए, इससे बेहतर हमें कोई भी गाइड नहीं कर सकेगा। हफीज़ सर ने अपना आइडिया दिया। हाँ, शायद तुम ठीक कह रहे हो, उमैर के पास चलना चाहिए। अरे वाह, देखें ज़रा, हफीज़ सर आज ये बड़ी हाँ में हाँ मिला रहे हैं। वैसे तो टॉवेल इनकी बड़ी बेहतरीन दोस्त थी, मैंने भी आज अपना लहजा तंजिया कर लिया था। हाँ तो इसमें कोई शक है किसी को कि वो मेरी दोस्त है? हाँ तो फिर जाए ना अपनी दोस्त के पास, वो आपको अच्छे से इंफॉर्मेशन देगी। बड़ी दोस्त बनी फिरती है, दोस्त की शक्ल में वो एक गुंडी है। लाहौल वाला कुव्वत, लड़कियों का भला क्या काम है Smuggling में हिस्सा लेने का। हमें फिर से झगड़ता देखकर हफीज़ सर अपना सर पकड़कर बैठ गए थे। ओए पागल बच्चों, क्यों हर वक्त बच्चों की तरह लड़ते रहते हो? मुझे तो समझ नहीं आती तुम दोनों को ऐसी जिम्मेदाराना नौकरी किसने दे दी। सिरात, वो तो बच्ची है, लेकिन तुम तो समझदार हो, तुम तो ऐसे ना झगड़ा करो उसके साथ। क्या क्या कहा आपने? हफीज़ भाई, आपका कहने का मतलब है क्या है? मैं ना समझ हूँ। लो जी, एक नया लफ्ज़ इजाद कर लिया तुमने। हफीज़ सर भाई, भाई आप अपनी बात मत बदलें, मैंने जो पूछा वो बताएं मुझे। हदीस बेटा, मैंने तुम्हें बच्ची इसलिए कहा कि भाइयों के लिए बहनें हमेशा छोटी ही रहती हैं, चाहे वो जितनी भी बड़ी क्यों ना हो जाए। चलो अब जल्दी से उठ जाओ दोनों, ताकि उमैर के पास जाया जा सके। हफीज़ और हदीस ऑफिस से निकल गए थे। मैं ऑफिस में ही खड़ा होकर हदीस के बारे में सोचकर मुस्कुराने लगा। मैं उसे जानबूझकर छेड़ता रहता था ताकि वो मेरे साथ नोक-झोंक ही करती रहे। वो बच्चों की तरह लड़ती हुई बहुत हसीन लगती थी। वो जब भी मेरे पास होती मेरे दिल को चैन सा रहता था। मैंने अल्लाह से उसे दुआओं में मांग लिया था और मुझे इस बात का यकीन था कि वही मेरी शरीक हयात बनेगी। मैं भी मुस्कुराता हुआ उनके पीछे चला गया। जिस बात का मुझे डर था वही हुआ। अब ये ताया अब्बू की बेटी अचानक कहाँ से नमूदार हो गई? पिछले चौबीस साल से तो नहीं मिली, अब कहाँ से आ गई? हाँ, ये बात भी सच है कि बाबा ने मुझे दादा जान और ताया अब्बू से हमेशा मोहब्बत करना सिखाया है। मैंने आज तक उन्हें बस अपने घर में लगी हुई तस्वीरों में ही देखा है और तस्वीरों में ही देखता आया हूँ। और मुझे ये भी अंदाज़ा है कि एक ना एक दिन हमें लौटकर वापस पाकिस्तान ज़रूर जाना है, लेकिन मैं अपनी ज़िंदगी को ऐसे दाव पर लगने नहीं दूंगा। मैं शादी करूंगा तो बस हदीस से। मैं बड़ों के फैसले के आगे हारूंगा नहीं।
मैं इन बड़ों के पुराने रीति रिवाज को ख़त्म करके छोड़ूंगा। ये क्या, अभी एक तरफ बच्चा पैदा नहीं होता और दूसरी तरफ उसका रिश्ता भी तय हो चुका होता है। हद है, बच्चों के जज्बातों के साथ खेलना कब बंद करेंगे हमारे बुजुर्ग। खैर, मुझे परेशान होने की ज़रूरत नहीं। बाबा और मामा सब जानते हैं कि मैं हदीस को पसंद करता हूँ, और रही बात बाकियों की तो मुझे यकीन है कि वो एक दफ़ा फिर से गलती नहीं होने देंगे और वो हरगिज़ नहीं चाहेंगे कि हम लोग एक दफ़ा फिर दूर हो जाएं। मैं सबको समझा लूँगा और मुझे उम्मीद है कि सब मेरी इस बात को समझ जाएंगे। उमैर, कोई सर पैर नहीं मिल रहा सिवाय इस बात के जो खबर मिली है कि वो कुछ दिनों तक पाकिस्तान जा रहा है। तो आप लोगों को इस बात की खुशी होनी चाहिए कि वो पाकिस्तान जा रहा है, क्योंकि वहाँ उसे पकड़ने में बहुत आसानी होगी आप लोगों को। और हाँ, एक और बात, उसकी एक असिस्टेंट है टॉवल नाम की, उस तक रिहाई मुमकिन बना लें आप लोग। सर, आप एक दफ़ा बता रहे थे कि वो आपकी दोस्त है, तो बस उसके साथ दोस्ती बरकरार रखिएगा। ये चीज़ देखा, आज सुन लिया ना अपने कज़न का बयान, इसीलिए मैं टॉवल को मिलता रहता हूँ, पागल लड़की, ताकि सुराग का पता लगाया जा सके। उमैर, अपनी इस नादान कज़न को भी समझा लिया करो। मुझे तो समझ नहीं आती इसे नौकरी किसने दी। जिसने आपको दी है उन्होंने मुझे भी दे दी है। आप तो बस मेरी नौकरी को लेकर जेलस होते रहा करें, और आपका काम ही क्या है। उफ मेरे खुदाया, ये दोनों फिर शुरू हो गए। हफीज़ भाई सर पकड़कर बैठ गए थे। ना सर जी, बड़ी मेहरबानी आपकी, मेरी बहन को तंग ना किया करें। ताया ने उसे बड़े लाडों से पाला है और दादा की बहुत लाडली है ये। और मेरे छोटे दोनों भाई आपको छोड़ेंगे नहीं अगर उन्हें भिनक भी पड़ गई कि हदीस को कोई ऐसे तंग कर रहा है। उमैर, तुमने सिर्फ उज़ैर और उबैद का नाम क्यों लिया? तुम भी तो मेरे भाई हो। हदीस, ये तो तुम्हारा बड़ापन है, वरना मैं इस काबिल कहाँ कि मुझे कोई भाई बोले। उमैर, तुम्हारे रास्ते भटक गए थे, तुम नहीं, क्योंकि अगर तुम भी भटक जाते तो इतनी आसानी से तुम्हें सीधा रास्ता ना मिलता। इसलिए ऐसी गमगीन बातें करके अपने आप को अफसुर्दा ना किया करो। हमारे लिए यही काफ़ी है कि हमारा पंछी अपने असली घोंसले में खैरियत से वापस आ गया है। उमैर ने प्यार से मेरे सर पर हाथ रखते हुए मुझे ढेर सारी दुआओं से नवाजा था। देखा सिराज सर, और आप अभी भी मेरी बहन को नादान कहते हैं, जबकि ये एक बहुत ही समझदार लड़की है। सिराज भी दिल में फ़ख्र महसूस करते हुए मुस्कुरा दिए। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी मामा। मैंने किचन में खड़ी हुई मामा को गले लगाया। मेरा बेटा आ गया? हाँ जी मामा। आप ये बताएं, बाबा की कॉल आई आपको? हाँ बेटा, उन्होंने पहुंचते ही फ़ोन किया था। अच्छा मामा, आप खाना लगाएं, मैं फ्रेश होकर आता हूँ।
और बाबा को मैं खुद फ़ोन कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे उनके साथ एक बहुत ज़रूरी बात करनी है। बेटा, सब खैर खैरियत है ना? जी माँ, सब खैर है, आप परेशान ना होने लग जाया करें। ये हम दोनों बाप बेटे की बात है, लिहाजा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अच्छा अच्छा मेरी जान, जाओ तुम फ्रेश होकर आओ जल्दी से। मैं मुस्कुराता हुआ कमरे की जानिब बढ़ा और फ़ौरन बाबा को कॉल मिलाई। तीसरी घंटी के बाद फ़ोन उठा लिया गया था। सलाम दुआ के बाद मैंने झटपट बाबा से बात करना शुरू की। बाबा, आपके लिए एक खुशखबरी है और मेरे लिए यही खुशखबरी बुरी खबर है। सिरात बेटा, क्या बात है, पहेलियाँ मत बुझाओ, असली मुद्दे पर आओ। बाबा, दादा जान लोगों की खबर मिल गई है। दूसरी जानिब खामोशी छा गई थी। क्या हुआ बाबा? कुछ नहीं बेटा, बस खुशी ने कुछ देर के लिए खामोश करवा दिया था। मुझे आपकी भतीजी की कॉल आई थी पाकिस्तान से। क्या नाम था उसका? डायमंड। हाँ, हीरा। हाँ, नगीना। नगीना नाम ले रही थी अपना। शुक्र है मेरे अल्लाह का मामला बिगड़ा नहीं। क्या मतलब है आपका बाबा? मैंने दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया कि सिरात को हदीस के बारे में नहीं पता चला, बल्कि नगीना तो इस्माइल भाई की बेटी है। उस दिन हदीस बता रही थी। बाबा, किन सोचों में चले गए आप? कुछ नहीं सिरात, सोच रहा हूँ बस अब फ़ौरन से किसी तरीके से पाकिस्तान पहुँच जाऊँ। बाबा जान, पाकिस्तान जाना सर आंखों पर, लेकिन मैं हरगिज़ भी आपके उस हीरे से शादी नहीं करूँगा।